हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो Alexander Pope के ऊपर होने वाली है। Alexander Pope के रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे इस वीडियो में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं। ऑगस्टन एज को एज ऑफ पोप भी बोला जाता है। Alexander Pope Augustan एज के राइटर हैं और ऑगस्टन एज 1700 टू 1745 के टाइम को, इस टाइम को, स्लॉट को ऑगस्टन एज बोला जाता है और इसको एज ऑफ पोप भी बोला जाता है और न्यू क्लासिकल एज भी बोला जाता है। और ऑगस्टन एज का लाइफ स्पेन देखें 1688 टू 1744 को फोर तक है। तो इनको मास्टर ऑफ हीरोइक कपलेट बोला जाता है। ये सटायरिस्ट हैं, राइटर हैं, पोइट हैं। ओके, ये कैथोलिक रिलीजन से बिलोंग करते थे, मगर तब जब इन ये अपनी राइटिंग लिख रहे थे, इनके लाइफ स्पेन में एंटी कैथोलिक मूवमेंट से चल रही थी, मगर ये कैथोलिक रिलीजन से बिलोंग करते थे। इनके बर्थ की बात करें ट्वेंटी फर्स्ट मई 1688 में लंदन यूनाइटेड किंगडम में इनका बर्थ हुआ और थर्टी मई 1744 को इनकी डेथ ट्विकिंगम यूनाइटेड किंगडम में हुई। और उन्होंने क्लासिकल पोइट्स, राइटर्स को इन्होंने रीड किया, जैसे होरेस, जुवेनल, वर्जिल, होमर, और इन्होंने चौसर, वर्ड्सवर्थ और जॉन ड्राइडन को भी बहुत अच्छे से रीड किया है। तो आगे देखते हैं, after five year of study, उन्होंने फाइव ईयर स्टडी की तो वो कॉन्टेक्ट में आए बहुत फेमस फिगर लंदन की, like William Congreve, Samuel Goethe and William Tarbell, इनके वो कॉन्टेक्ट में आते हैं। तो हेल्थ के बारे में पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है Alexander Pope के, अगर हम Alexander Pope को अगर हम स्टडी कर रहे हैं। Alexander Pope की हेल्थ की वजह से ही वो आइसोलेटेड थे। आइसोलेटेड यानी कि अकेले रहते थे, उसको सोसाइटी से अलग सा निकाल दिया गया था। क्यों? क्योंकि वो सफ़र कर रहे थे स्पाइनल, स्पाइनल ट्यूबरक्लोसिस से, और ये बारह साल की उम्र में ही उनको स्पाइनल ट्यूबरक्लोसिस हो गया था, और जिसकी वजह से उनकी ग्रोथ में रुकावट बन गई और वो उनके एक हंच बैक हो जाता है। हंच बैक मीन्स वो कुबड़े से बन जाते हैं, और वो जिसमें वो उसकी पेन भी रहती है और रेस्पिरेटरी सिस्टम में भी प्रॉब्लम रहती है। और क्या देखते हैं, और उसकी जो हाइट है फोर फीट और सिक्स इंचेस ही होती है सिर्फ, ये Alexander Pope की। इसी वजह से वो अब हमने बात की थी रिलीजन, वो रिलीजन भी उनका कैथोलिक था और एंटी कैथोलिक मूवमेंट चल रही थी, और ऊपर से इनकी हेल्थ और इनकी फिजिकल है ना डिस्क्रिप्शन आ जाती है, वो सारा फिजिकल वो इसकी वजह से ये, ये आइसोलेट रहते थे और ये सेटायरिस्ट बनने का यही मेन कारण था। वो किसी को नहीं छोड़ते थे, सब पे सेटायर करते थे। तो आगे देखते हैं at Binfield he made many friends. Binfield एक जगह का नेम है, वहाँ पे इन्होंने बहुत से फ्रेंड बनाए और वहीं पे ये जॉन कार्यल से मिलते हैं, जो जिस जिनको इन्होंने फ्यूचर में the rape of the lock, जो बहुत ही इनका फेमस वर्क है, एपिक पोइम है, जो मॉक एपिक पोइम है, द ये इसको डेडिकेट की है जॉन कार्यल को। चाहे इनकी एज जो जॉन कार्ल की उनकी एज बीस साल बड़े थे ये पोप से, मगर फिर भी ये इनकी दोस्ती थी बहुत अच्छी। और विलियम वेल्च से भी ये आ, मिले, ये भी इनके अच्छे फ्रेंड बोल सकते हैं हम। और ये इन्होंने भी हेल्प की पोप की इनके फर्स्ट वर्क को पब्लिश करवाने की। फर्स्ट वर्क था इनका the pastorals. Then आ जाता है the blonde sister. The blonde sister दो सिस्टर थी, टेरेसा एंड मार्था। ये भी इनकी लाइफ लॉन्ग फ्रेंड्स रही और इन्हीं को बहुत सी पोइम्स हैं, वर्क्स हैं जिनमें इनकी मेमोरी में इन्होंने पोइम्स लिखी, उनको एड्रेस किया है अपनी पोइम्स में Alexander Pope ने। आगे देखते हैं 1709 में इनकी फर्स्ट पब्लिकेशन आती है पोस्टोरल, जिस जिसको पब्लिश करवाने में विलियम वेल्च ने मदद की थी। ओके, 1711 में देखें एन एसे ऑन क्रिटिसिज्म, ये बहुत फेमस वर्क है और इसमें बहुत फेमस कोट हैं जो आज भी हम यूज करते हैं, जैसे to err is human, to forgive divine, fool rush in. तो ये सब quote an essay on criticism में ही है जो 1711 में आता है। और 1712 जिससे इस इस ईयर में मोस्ट फेमस वर्क इनका आता है the rape of the lock, जो एक मॉक एपिक वर्क है और इसको रिवाइज्ड यानी कि दोबारा भी पब्लिश करवाया गया 1714 में। तो इस पीरियड में 1714 में एक हम रिलेट करके याद रखना है, जो क्वीन एन थी उनकी भी 1714 में डेथ हुई थी और जैकोबियन रिबेलियन भी 1715 में शुरू हो गया था। तो आगे देखते हैं 1715 से लेकर 1720 तक इन्होंने ट्रांसलेट की थी जो होमर का वर्क है Iliad, but with collaboration. Collaboration के साथ इन्होंने William Brougham and a Eliza Fenton के साथ इन्होंने होमर का वर्क इलियाड ट्रांसलेट किया था। Then 1725 to 1726 में इन्होंने ओडिसी जो होमर का वर्क है उसको भी ट्रांसलेट किया था। तो जो rape the rape of the lock है इसके बारे में थोड़ी सी और देख लेते हैं डिटेल से। 1712 में ये सबसे पहले पब्लिश होता है ये वर्क फर्स्ट टाइम, जिसमें सिर्फ टू कैंटोज होते हैं, और 1714 में दोबारा से पब्लिश होता है, आता है ये वर्क, इसमें फाइव कैंटोज होते हैं। और 1717 में ये दोबारा से पब्लिश होता है जिसमें उन्होंने क्लेरिसा की स्पीच ऐड की गई थी।
तो इसमें अगर अब हम देखें the rape of the lock, इसमें फाइव कैंटोज हैं और ये मॉक एपिक वर्क है और ये वर्क के थ्रू उन्होंने high society <coughs> sorry high society के क्वारल के ऊपर जिनके झगड़ा हो जाता है उसके ऊपर सटायर किया है। झगड़ा किस किस के बीच में हो जाता है? एराबेला फर्मर जिसको बेलिंदा दिखाया गया है the rape of lock इस वर्क में, और लॉर्ड पीटर को जिसको बैरन बायरन दिखाया गया है। तो ये दोनों जो बायरन है यानी कि लॉर्ड पीटर है वो विदाउट परमिशन लॉ काट लेते हैं, यानी कि उसके बालों की लट काट लेते हैं एराबेला की, जिसकी वजह से इनमें झगड़ा हो जाता है। इसी पे बेस्ड उन्होंने ये सारा इंसिडेंट इसमें बताया है और ये सटायर है एक तरह का हाई सोसाइटी के ऊपर। और इनके मेजर्स वर्क देख लेते हैं। 1709 में पेस्टोरल्स इनका वर्क आता है। 1711 में एन एसे ऑन क्रिटिसिज्म, 1712 में the rape of the lock जिसको इन्होंने 1714 में और लास्ट में 1715 में जिसमें इन्होंने क्लेरिसा की स्पीच भी ऐड की थी। 1712 में भी मिशा जो इनका इनका वर्क है Alexander Pope का, जिसको ट्रांसलेट किया था सैमुअल जॉनसन ने और ये लैटिन में लिखा था मिशा वर्क। 1713 में विंस्टर फॉरेस्ट आ जाता है इनका वर्क। 1715 में the temple of the fame a vision. 1715 to 1720 translation of the Iliad. 1717 Eliza to Abelant. 1717 में ही three hours after marriage, this is also very important work. Then आ जाता है 1717 में elegy to the memory of an unfortunate lady. 1773 to 1725 the words of the Shakespeare, ये ट्रांसलेट किया था इन्होंने वर्क, सिक्स वॉल्यूम में आया था। 1725 टू 1726 ट्रांसलेशन की थी उन्होंने ओडिसी जो होमर का वर्क है। 1727 में बेरी बैथूज और the art of the sinking in poetry. Then इनका द डंसियाड आ जाता है। द डंसियाड 1728 में आता है। Then 1733 से लेकर 1733 से लेकर 34 में एसे ऑन मैन, ये जो एसे ऑन मैन है ये पब्लिश होता है इनका वर्क, ये फिलोसफिकल पोइम है, ये essay on man philosophical poem है जिसमें इन्होंने एड्रेस किया है लॉर्ड बुलिंग को, ठीक है, लॉर्ड बुलिंग को। Then 1735 में the Luke to the satires इनका वर्क आता है। And epistle to doctor Arbuthnot ये भी एक पोइम है और ये एपिसल है, एपिसल मतलब होता है लेटर, ये किसको लिखा था? डॉक्टर आर्बटनॉट, जो कि एक पोइम है। ओके, then 1743 में द न्यू डंसियार्ड वर्क आता है। इसमें भी the epistle to a right honourable Richard Earl of a Burlington को है और मेमोर्स है ऑफ अ मार्टिनस स्क्रिबलर्स को। 1712 में the dying to his soul, 1733 में lines by a poem of quality, 1717 में on a certain lady at court, 1700 में लिखा था सिर्फ सॉलिट्यूड वर्क, 1710 में you know where you did despite, then आ जाता है 1758 में टू डायलॉग्स, देन 1777 में, 1717 में थ्री आवर्स आफ्टर मैरिज, ये जो कोलैबोरेशन के साथ लिखा था वर्क जॉन गे और Alexander Pope and John Arbuthnot, इन सभी के साथ कोलैबोरेशन में लिखा था। जॉन गे मेन ऑथर थे, मगर फिर भी हम पढ़ रहे हैं क्योंकि Alexander Pope का भी तो कोलैबोरेशन था ना, इसलिए ये। Then a restoration comedy 1738 में the university, universal prayer, 1731 to 1735 moral essays, 1713 में prelude to mister Addison Cato. Then views, बहुत अब इनके हमने बहुत वर्क्स देखे हैं, बहुत से वर्क लिखे हैं, कोलैबोरेशन में भी लिखे हैं, ट्रांसलेट भी की है, पोएम्स भी लिखी हैं, बहुत फेमस वर्क है इनमें से the rape of the lock. अब व्यूज देखते हैं और उस समय, समय में अलग-अलग जो राइटर्स हैं उनके क्या व्यूज रहे हैं पोप के ऊपर। लॉर्ड बायरन है, उन्होंने पोप को as one of his chief influences बोला है। वो बोलते हैं लॉर्ड बायरन के पोप का मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है, वो खुद बोलते हैं। और वर्ड्सवर्थ वो बोलते हैं पोप के स्टाइल को fundamental too decadent to be a representation of a human condition. तो वो मतलब वो डेकाडेंट बोलते हैं, वो बोलते हैं जैसा भी उन्होंने ह्यूमन कंडीशन को बताया है, रिप्रेजेंट किया है, वो एक टू डेकाडेंट है, जब यानी कि पतन दिखाया है, पूरा खात्मा दिखाया है। देन आ जाता है सैमुअल जॉनसन। सैमुअल जॉनसन ने भी, अ, इनकी ट्रांसलेट के लिए बोला है, जो इलियाड इन्होंने ट्रांसलेट की थी, इसके वो बोलते हैं a performance which no age और nation could hope to equal. वो बोलते हैं ये जो वर्क है इलियाड जो इन्होंने ट्रांसलेट किया था, इसके बराबर का कोई और ट्रांसलेट इतना अच्छे से नहीं कर सकता। दो पोप नेवर मैरिड, चाहे इनकी ने पूरी ज़िंदगी मैरिज नहीं की, अनमैरिड ही रहे, मगर फिर भी, अ, देखते हैं About this time he become a strongly, मगर फिर भी ये अट्रैक्ट हो जाते हैं किसी लेडी की तरफ जिसका नाम होता है एम मॉन्टाग्यू, और जिसको वो इनडायरेक्टली रेफर भी करते हैं अपनी popular poem Eliza to Abelard. इसमें ये अब उस लेडी को एड्रेस भी करते हैं, अट्रैक्ट थे ये उनकी तरफ। Then आ जाता है he is one of the most epigrammatoir of all English author, मतलब बहुत अच्छे एपिग्रामेच्योर राइटर्स माने जाते हैं। और डॉक्टर जॉनसन ये उन्होंने ये भी बोला है पॉप के लिए that if Pope be not a poet where poetry to be found. वो बोलते हैं अगर पॉप ना होते तो पोइट्री कहाँ से होती, ये डॉक्टर जॉनसन ने बोला है पॉप के लिए। Then Matthew Arnold, Matthew Arnold ने भी बोला है क्लासिक्स ऑफ आर प्रोज। तो इन्होंने मैथ्यू आर्नल्ड ने दो लोगों के लिए बोला था, ड्राइडन के लिए और पॉप के लिए। उन्होंने बोला था क्लासिक्स ऑफ आर प्रोज, ये मैथ्यू आर्नल्ड ने बोला था इनके लिए। Then आ जाता है पोप हिमसेल्फ सेज, वो अपने आप बोलते हैं, पोप बोलते हैं that the most important characteristics feature of his poetry is correctness. वो बोलते हैं उनकी पोइट्री की, अ, सबसे ज़्यादा बड़ी फीचर और खूबी ये है, वो है correctness. Okay, Pope has addressed the essay on man. जो एसे ऑन मैन है वो इन्होंने लॉर्ड बॉलिंगब्रोक को, अ, एड्रेस किया था। जो पोप की जो in his life admire most to Dryden, Dryden को उन्होंने बहुत एडमायर किया, चाहे वो बहुत तो को सटायर के मामले में तो किसी को भी नहीं छोड़ते थे, मगर ड्राइडन को इन्होंने खूब एडमायर किया है अपने वर्क्स में। पॉप्स पोइटिक मैंडर, वो पोइट, पोइटिक मैंडर भी मानते हैं ड्राइडन को। और Pope's poetry basically lacked in emotions, मगर इमोशंस हमें कम देखने को मिलती हैं इसकी पोइट्री में, वर्क में बहुत इमोशंस, अ, नहीं होती इसकी, अ, वर्क्स में। Pope had no profession other than literature. उस टाइम पे अगर हम देखें तो और जो जितने भी राइटर थे वो साथ के साथ एक और भी वर्क कर रहे थे और लिटरेचर भी यानी कि राइटिंग भी, अ, लिखना, अ, लिखते थे। मगर ये जो पॉप थे ये इनका और कोई प्रोफेशन नहीं था और सिर्फ उनका लिटरेचर यानी कि लिखना ही उनका एक प्रोफेशन था। अ, Pope was also called the, uh, wicked wasp of Twickenham. तो इनको wicked wasp of the Twickenham क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये ना सटायर कर देते थे हर एक पे, जितने भी फेमस पीपल होते थे अपने उस एज के, तो हर एक पे वो कसते रहते थे सटायर, जिसकी वजह से इनको the wicked wasp of the Twickenham बोला जाता था। ट्विकिंगम इन वो प्लेस है जहाँ पे ये रहते थे। Then ये मेंबर ऑफ स्क्रिबलर क्लब भी थे। स्क्रिबलर क्लब के और कौन-कौन से मेंबर हैं? जॉन गे है, जोनाथन स्विफ्ट है, थॉमस पेर्नॉल है, जॉन आर्बथनॉट है। ये सारे जो स्क्रिबलर क्लब के मेंबर हैं वो सटायर करते थे इग्नोरेंस के ऊपर। ओके, पोप ये बिलीव्ड करते थे that a work of art must be based on truth. वो बोलते थे वो जो भी एक वर्क होता है आर्ट का वो ट्रुथ पे बेस्ड होना चाहिए।
Then pope ने आर्ट्स पोइट्री का जो वर्क है होरेस का, उसको वो अपनी पोइट्री का मॉडल मानते थे। उन्होंने ये लाइन खुद बोली है, men not afraid of God afraid of me. वो खुद बोलते हैं, वो जो लोग हैं उसकी एज के, वो उससे डरते हैं, इतना, उससे ज़्यादा डरते हैं, गॉड से इतना नहीं डरते, क्योंकि वो हर एक पे सटायर कर देते हैं, इसीलिए बोल रहे हैं वो ये। और फेमस फ्रेजेस भी जो बहुत हैं जो पोप के हैं, जो आज भी हम यूज़ करते हैं, जैसे fools rush in where angel fear to tread. तो ये क्या है जी, ये essay on an essay on criticism से ली गई ये फ्रेज है, जिसमें वो बोलते हैं वो फूल तो जो मूर्ख है वहाँ भी चले जाते हैं जहाँ पे फरिश्ते जाना से डरते हैं। To err is human, to forgive is divine, a little learning is dangerous thing. ये भी एन एसे ऑन क्रिटिसिज्म से ली गई कोट्स हैं। The proper study of mankind is man, this is also very famous phrase by Alexander Pope. The world forgetting by the world forget. The film, the ये थोड़ी सी और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। The film Eternal Sunshine of the Spotless Mind 2004 में एक फिल्म आती है जिसमें बॉरोड लिया गया है, इसका टाइटल लिया गया है पॉप के वर्क एलोइसा टू एबी लॉर्ड से ही टाइटल लिया गया है एटर्नल सनशाइन, ठीक है, इसके जो इस वर्क में से लाइंस ली गई हैं। Three of the moon of the planet Uranus are named after characters from, uh, from Pope's poetry, Belinda, Umbriel and Ariel. तो ये जो थ्री, ऐसा बोला जाता है ट्वेंटी सेवन सैटेलाइट्स हैं, ठीक है, यूरेनस की, और उसमें से जो थ्री, उनमें से नेम है वो इनके वर्क से लिए गए हैं, that is Belinda, Umbriel and Ariel. और जो ट्वेंटी फोर नेम्स हैं वो शेक्सपियर के कैरेक्टर से लिए गए हैं। Okay, then he was buried next to his mother in his in his nave of the church of Saint Mary's the Virgin in Twickenham. तो इनकी डेथ होने के बाद इनको इनकी मदर के पास ही वहाँ पे दफनाया गया है, church, church of Saint Mary में, वर्जिन इन ट्विकिंगम, ट्विकिंगम जहाँ पे ये रहते थे। This is all about Alexander Pope. जितना भी मैंने पढ़ाया, जितना भी मेरे पास इंफॉर्मेशन थी, मैं आपके साथ शेयर की। Thanks for giving me your precious time. Stay blessed. God bless you all.